दोस्तों, चैत मास की शुक्ल प्रतिपदा को gudi padwa मनाया जाता है। शुरुआत में gudi padwa को सिर्फ महाराष्ट्र में मनाया जाता था, लेकिन इधर कुछ वर्षों से भारत के अन्य राज्यों में भी इसे मनाने की परंपरा की शुरुआत हो गई है। gudi padwa शब्द का अर्थ मराठी में गुड़ी यानी किला और पड़वा यानी गिराना, अर्थात किला या साम्राज्य को गिराना यानी कब्जा करना है। रोमन तिथि के अनुसार 11 मार्च सोलह सौ नवासी ईस्वी में ब्राह्मणों ने मनुस्मृति के नियम अनुसार Chatrapati Sambhaji Maharaj की नाक, कान और चमड़ी उधेड़ते हुए हत्या कर दी थी और उसके बाद ब्राह्मणों ने उनके सिर को भाले यानी बांस का नुकीला औजार में लटकाकर उनके गांव में जुलूस निकालकर व शक्कर बांटकर खुशी मनाई थी। मृतक संभाजी के सिर को भाले पर लटकाकर ब्राह्मणों ने यह संदेश दिया था कि आज से कोई भी स्वराज हेतु आंदोलन करेगा तो उसका भी हश्र संभाजी के जैसा ही किया जाएगा। इसे आज भी ब्राह्मणों द्वारा एक बांस या भाले में प्रतीकात्मक रूप से सिर के जैसा लोटा को उल्टा करके लटकाया जाता है और उसके साथ में बांस के सहारे महिलाओं का साड़ी ब्लाउज भी बांधा जाता है। इस परंपरा पर ब्राह्मणों की ऐसी मान्यता है कि हमारे मनुस्मृति के खिलाफ जो भी स्वराज या शासन चलाने की सोच रखेगा उसका हश्र ऐसा ही करते हुए बांस से उल्टा लटका देंगे और साड़ी ब्लाउज बांधने का अर्थ है कि तुम्हारी घर की महिलाओं का सम्मान भी अपने अधीन कर लेंगे। ब्राह्मण समाज इस परंपरा को उसी समय से मनाते चला आ रहा है और इस निश्चित दिन को संभाजी की हत्या और अपनी विजय जुलूस की खुशी मनाते हुए शाम को गुड़ी को उतार देते हैं और रात्रि में मिष्ठान भोजन का आनंद लेते हैं। इस वीडियो में बताई गई जानकारी किताब lakeer Ka Fakeer से ली गई है। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा दोस्तों।